ये इतनी affordable प्रोडक्ट्स हैं कि इससे ज़्यादा affordable आपको इससे नीचे प्राइस में और कुछ भी नहीं मिलेगा और ये बहुत अच्छी प्रोडक्ट्स हैं। हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं Anum Ehsaan और आज मैं आपको सिखाने लगी हूँ गर्मियों के लिए बहुत ही सस्ती और बहुत ही अच्छी bridal base. So let's start the video. आज की वीडियो में मैं आपको हर एक सवाल का जवाब दूंगी जो कि आप मुझसे पहले वाली वीडियोस में पूछते रहे हैं। Customize base क्या होती है, क्यों होती है, किसको अप्लाई की जाती है, तो इन तमाम सवालों के आपको जवाब मिलेंगे। तो बनाना शुरू करते हैं, साथ साथ आपको मैं जवाब देती रहूँगी, तो अपनी वीडियो को गौर से देखना है क्योंकि मैं चाहती हूँ आप आज की वीडियो से बहुत कुछ सीख कर जाएँ। तो फर्स्ट जो हमने प्रोडक्ट यूज़ करनी है, प्रोडक्ट्स में जो भी यूज़ करने लगी हूँ तमाम की तमाम बहुत affordable हैं, सस्ती बहुत हैं और दूसरा ये कि बआसानी हर जगह दस्तयाब हैं, चाहे आप मार्केट से लेना चाहें चाहे आप ऑनलाइन ख़रीदना चाहें, आपको हर जगह से इजीली मिल जाएंगी। ठीक है, फर्स्ट थिंग इज़ प्राइमर. मैं यूज़ कर रही हूँ मिस रोज़ का Pearl Primer. इस तरह से प्राइमर का एक पंप आपने ले लेना है। ठीक है, ये मैं आपको जूम करके दिखा देती हूँ ताकि आपको क्वांटिटी का आइडिया हो जाए। छोटे से चम्मच में मैंने लिए, इतना सा प्राइमर आपने लेना है। ठीक है, ये एक पंप है और इसको आपने किसी भी कंटेनर में जिसमें आप अपनी बेस बनाने लगे हैं उसमें शिफ्ट कर देना है। ठीक है, मैंने इसमें शिफ्ट कर दिया है। सेकंड जो चीज़ अब मैं अपनी बेस में ऐड करने लगी हूँ वो है मिस रोज़ की ये foundation जो कि है मैट। अब यहाँ पर जो चीज़ समझने की है वो ये है कि हम ये बेस गर्मियों के लिए तैयार कर रहे हैं, तो इसलिए हम इसमें मैट foundation का इस्तेमाल करेंगे। हम जो नॉर्मल लिक्विड foundation होती है वो इस्तेमाल नहीं करेंगे। ठीक है, तो मैंने इसमें ये डालनी है, आप लोग ये इसको हाफ़ चम्मच डाल दीजिएगा। ठीक है, ये एक फेस से ज़्यादा की ही मिकदार बनेगी जब हम एंड पे इसको बनाएंगे। और आप इसका शेड पूछेंगे तो मैं आपको शेड भी बता देती हूँ। इसका शेड है नेचुरल वन। ये बेस जो मैं बनाने लगी हूँ ये मैं फेयर शेड में बनाने लगी हूँ और अभी मैं आपको बताती हूँ मैं इसको फेयर शेड में क्यों बना रही हूँ और फिर मैं आपको इसके शेड चेंज करने के बारे में भी बताऊंगी। तो आपने मैट foundation लेनी है हाफ़ चम्मच और उसको आपने अपने जो कंटेनर है उसमें ऐड कर लेना है। अच्छा जी, customize base क्या होती है और customize base क्यों यूज़ की जाती है? Customize base जो होती है ये पार्लर्स में यूज़ की जाती है, जो अपने प्रोडक्ट्स को छुपाना चाहती हैं ब्यूटिशियंस, जो मोस्टली मिडिल क्लास कल्चर है हमारा। हमारे जो मिडिल क्लास सैलून्स होते हैं वहाँ पर ये थोड़ा सा ट्रेंड होता है कि आपने प्रोडक्ट्स कस्टमर्स को नहीं दिखाने, क्योंकि वहाँ पर उनके पास जो क्लाइंट्स होते हैं वो उनको पे कम कर रहे होते हैं और मेकअप की सर्विसेज उनसे लेना चाह रहे होते हैं, तो फिर वो affordable ही प्रोडक्ट्स यूज़ करना चाहती हैं। तो अगर वो कस्टमर्स के सामने ही फॉर एग्जांपल मिस रोज़ के प्रोडक्ट्स यूज़ करने लग जाएंगी तो फिर उनको कौन पैसे देगा, वो तो घर में सब लेके ख़रीदना शुरू कर देंगे और मेकअप करना स्टार्ट कर देंगे। That's why वो मेकअप अपना छुपाती हैं।
इसीलिए कस्टमाइज बेसिस तैयार की जाती हैं। तो मैंने यहाँ पर यूज़ किया है मिस रोज़ का लिक्विड कंसीलर, ठीक है जी, इसका शेड है आइवरी सिक्स और ये थोड़ा सा मैंने तीन बार मैंने इसका पंप लिया और मैंने स्पून पर इसको लेकर ऐड कर दिए। चलें जी, जो नेक्स्ट प्रोडक्ट मैं यूज़ करने लगी हूँ वो है कॉम्पैक्ट पाउडर और मैंने इसको इस तरह से ब्रश की हेल्प से स्क्रैच कर ली है और अब मैं आपको स्पून पर ये दिखा देती हूँ कि ये कितनी क्वांटिटी है। ये तकरीबन आधा चम्मच कॉम्पैक्ट पाउडर है जो मैंने स्क्रैच किया और मैं इस बेस के अंदर ऐड कर रही हूँ। अब यहाँ पे मैं आपको जो मैंने पहले आपको कस्टमाइज बेस सिखाई थी जो कि अब माशाल्लाह से 1.4 मिलियन क्रॉस करने वाली है, काफ़ी पसंद आई थी वो सबको। तो उसमें जो है ना मैंने ऐड किया था लूज़ पाउडर, जो कि अब मैं ऐड नहीं करने वाली, वो मैं आपको अभी बताऊंगी कि मैंने इसमें लूज़ पाउडर क्यों ऐड नहीं किया। मैंने इसमें सिर्फ़ और सिर्फ कॉम्पैक्ट पाउडर ऐड किया है, ठीक हो गया। उसके बाद मैं इसमें अब हाइलाइटर ऐड करने लगी हूँ, क्योंकि हम ब्राइडल बेस बना रहे हैं और ब्राइडल बेस को ग्लो करना चाहिए। जब आप मैट foundation इसमें डालेंगे और पाउडर वगैरह डालेंगे तो वो आपकी बेस जो है ना वो मैट मैट में चली जाएगी। तो उसको हमें ग्लॉसी बनाना है थोड़ा सा, ताकि ब्राइडल मेकअप आपका खूबसूरत लगे और वो आप हाइलाइटर की मदद से करेंगे। कोई भी आप हाइलाइटर ले लें, उसको थोड़ा सा स्क्रैच करें, बहुत ज़्यादा नहीं डालना, बस थोड़ी सी मिकदार में। ये आप यूँ समझ लें वन फोर्थ, एक चौथाई चम्मच, जिस तरह से आपने हाफ़ टी स्पून डाली थी अपनी लिक्विड बेस और हाफ़ टी स्पून आपने कॉम्पैक्ट डाला था, इसके मुकाबले में एक चौथाई आप लोग हाइलाइटर डालेंगे। तो लास्ट इंग्रेडिएंट डालने से पहले मैं इसको थोड़ा सा मिक्स कर लेती हूँ और मैं आप लोग को एक और क्वेश्चन का रिप्लाई कर देती हूँ कि आप लोग मुझसे पूछते हैं जो लड़कियाँ घरों में अपना मेकअप करती हैं वो भी कस्टमाइज बेसिस में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट ले रही होती हैं, तो मैं अगर आपको सजेस्ट करूँ तो मैं आपको यही कहूँगी कि आप लोग स्टेप वाइज मेकअप करें। ये जो कस्टमाइज बेसिस होती हैं ये सिर्फ़ और सिर्फ पार्लर्स में इसी मकसद के लिए यूज़ होती हैं कि आप लोग प्रोडक्ट्स को शो नहीं करना चाह रहे होते, या तो अपने क्लाइंट्स को या फिर अपने स्टाफ को। तो आप लोग स्टेप वाइज मेकअप आराम से करें। ये कस्टमाइज बेस हर बंदा इजीली नहीं बना सकता। प्रोफेशनल लड़कियां जो ब्यूटिशियन होती हैं उनको इस चीज़ का अच्छे से आइडिया होता है क्या चीज़ कितनी ऐड करनी है, किस तरह से यूज़ करनी है, किस तरह से क्लाइंट्स को अप्लाई करनी है। तो जो beginners लड़कियां हैं वो स्टेप वाइज अपना मेकअप करें, उसी को फॉलो करें, वो आपको अच्छे रिजल्ट्स देगा, वो भी आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स देगा। ऐसे ही रिजल्ट्स होंगे उसके, कम नहीं होंगे। तो चलते हैं लास्ट इंग्रेडिएंट की तरफ। लास्ट इंग्रेडिएंट जो मैं ऐड करने लगी हूँ ये है मैक की बेस और ये है आइवरी शेड में, ठीक है। तो इसको मैं ऐड करने लगी हूँ और मैं थोड़ा सा पानी लूँगी। आप लोग इसको डायरेक्ट भी ले सकते हो। अगर आप इसको ज़्यादा देर तक, यानी कि आप एक महीना तक ये बेस बना कर रखना चाहते हो तो आप इसको ऐसे ही स्पून से निकालो बेस को और इसमें ऐड कर दो, ठीक है। मैं अभी फौरी फौरी तौर पर बनाने लगी हूँ और फौरी तौर पर अप्लाई करने लगी हूँ, तो मैंने इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया ताकि बेस की मिक्सिंग जल्दी से हो जाए और मैं आपको रिजल्ट शो कर दूँ। तो इस तरह से हमने बेस का पानी से पेस्ट बनाया और उसको इकट्ठा कर लिया। अब जो मैं आपको क्वांटिटी यहाँ पर अगेन शो करने लगी हूँ, इसकी क्वांटिटी भी हमने ये तकरीबन हाफ़ टी स्पून ही लेनी है, ठीक है। ये हाफ़ टी स्पून से थोड़ी सी कम लग रही है तो हमने और ऐड कर दी।
और ये जी अब हमारा हाफ़ टी स्पून ये भी बन चुके हैं, इसको भी हम अपनी बेस में ऐड कर देंगे। चलें जी, तो अब मैक की बेस भी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ और ऐड करने के बाद बस ये हमारा लास्ट इंग्रेडिएंट था, इसको मैंने अच्छे से करना है मिक्स। इसको मैं अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ और साथ ही साथ मैं आपको इसको अप्लाई करके भी दिखाती हूँ। और जो मैं आपसे कह रही थी कि मैंने ये फेयर शेड में बनाई है, वो क्यों बनाई है, इसलिए क्योंकि नेक्स्ट जो मैं आपको मेकअप ट्यूटोरियल दूंगी उसमें मैं आपके साथ जो मेकअप शेयर करने लगी हूँ Bridal Makeup, वो मैं शेयर करूँगी डार्क स्किन के ऊपर फेयर Bridal base आपने कैसे बनानी है। क्योंकि हमारे यहाँ जो Pakistan में मिडिल क्लास सैलून्स का ये काफ़ी इशू है कि आपके पास क्लाइंट्स आते हैं और वो कहते हैं हमें कुछ नहीं पता, हमें फेयर बेस चाहिए। तो जो है ना फिर आपको पता होना चाहिए कि डार्क स्किन के ऊपर अगर आपका क्लाइंट डिमांड कर रहा है फेयर बेस तो आपको किस तरह से फेयर बेस बनानी है। यहाँ पर आपकी मिक्सिंग बहुत अच्छे से होनी चाहिए, कोई लम्प्स कोई आ, कुछ नहीं रहना चाहिए, बाकी मिक्स करते रहना अच्छे से ताकि बिल्कुल एक जैसी हो जाए। ऑलमोस्ट जो है रेडी हो चुकी है। तो अब मैं आपको बताती हूँ आपने इसको अप्लाई कैसे करना है। ये जो बेस मैंने बनाई है ये हर स्किन टाइप पर वर्क करेगी, अप्लाई करने का तरीका डिफरेंट होगा, ठीक है। तो हम बात कर लेते हैं इसको अप्लाई करने के मेथड की। अब आपने जो बेस को अप्लाई करना है अपने फेस के ऊपर, जो कि मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह पूरा कंप्लीट करके दिखाऊंगी, आपने अपनी करनी है स्किन प्रेप, ठीक है, ताकि आपके क्लाइंट के फेस के ऊपर ऑयल ना आए, आपकी बेस के जो है पसीने से ख़राब ना हो और सारा दिन स्टे करे। उसके लिए मैं अलग से वीडियो बना चुकी हूँ, आपको मैंने हर चीज़ उसमें बताई है कि क्या क्या स्टेप्स करने से आपकी बेस Long lasting बनती है गर्मियों में, तो आपने उस वीडियो को लाजमी देख लेना है। अभी मैं सिंपल सा एक स्टेप आपको बताने लगी हूँ। आपने फेस के ऊपर फिक्सिंग स्प्रे करना है, प्राइमर वगैरह हम इसमें ऑलरेडी ऐड कर चुके हैं तो हमें ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है जी। फिक्सिंग स्प्रे किया आपने, उसको स्किन में अच्छे से आपने सेट कर लिया। सेट करने के बाद आप बेस इसके ऊपर डायरेक्टली अप्लाई कर लेंगे और आपने इसको वेट स्पंज के साथ नहीं अप्लाई करना, आपने इसको ड्राई स्पंज के साथ अपने फेस के ऊपर अप्लाई कर लेना है, ठीक है जी। इस तरह इस तरह करके अप्लाई करना है। ब्लेंडिंग बहुत अच्छे से आपने इसकी कर लेनी है। और इसमें लूज़ पाउडर हमने क्यों नहीं ऐड किया था, लूज़ पाउडर इसलिए हमने ऐड नहीं किया था कि अब गर्मियां हैं तो हमें इसके ऊपर से भी पाउडर की लेयर देनी पड़ेगी, तो इसलिए मैंने फिर बेस के अंदर लूज़ पाउडर ऐड नहीं किया। आप एंड पर भी लूज़ पाउडर लगा सकती हैं चाहें तो, या फिर आप डायरेक्टली इसके ऊपर कॉम्पैक्ट पाउडर लगाकर इसको फिनिशिंग दे सकती हैं, ठीक है जी। अब इसकी कवरेज देखें आप, ठीक है, काफ़ी अच्छी इसकी कवरेज है। आप इसको अगर कवरेज को बढ़ाना चाहती हैं तो आप थोड़ी सी और लगा लें और आपकी जो बेस की कवरेज है वो बढ़ जाएगी, ठीक है। और आप इस तरह से अपनी Bridal base इजीली क्रिएट कर सकती हैं। ये को बहुत ही affordable है, ठीक है। मिडिल क्लास सैलॉन्स जो हैं हमारे, उनको काफ़ी इश्यूज़ होते हैं कि उनको अच्छा पे नहीं किया जाता Bridal Makeup के लिए, तो आप लोग इस तरह की बेसेस यूज़ करके अपना ख़र्चा भी बचा सकते हो और अपने क्लाइंट्स को भी खुश कर सकते हो। बेस हमारी अप्लाई हो चुकी है। अब मैं अप्लाई करने लगी हूँ कॉम्पैक्ट और Glamorous face का मैं यूज़ कर रही हूँ। आपने कॉम्पैक्ट पाउडर लेना है और डायरेक्टली इसके ऊपर इस तरह से अप्लाई कर देना है और अपनी बेस को बहुत अच्छे से सेट कर लेना है। यहाँ पर आप एक और स्टेप भी करेंगी क्योंकि समझ हैं, तो आपने क्या करना है, आपने लेना फिक्सिंग स्प्रे एक बार फिक्सिंग स्प्रे किया आपने हल्का सा और आपने अपने कॉम्पैक्ट पाउडर और बेस को दोबारा सेट कर लेना। ये क्या करेगा, आपकी बेस को सेट रखेगा, Long lasting रखेगा और आपका मेकअप जो है वो काफ़ी हद तक जो है water proof रहेगा। तो ये थी आज की वीडियो जिसमें मैंने आपको customize base बनाकर और अप्लाई करके भी दिखाई है, जो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके साथ प्रैक्टिकली फेस के ऊपर अप्लाई करके दिखाऊंगी। और आपको स्क्रीन पर इस टाइम वीडियो नजर आ रही है जिसमें मैंने आपके साथ Kryolan TV paint stick के 14 हैक्स शेयर किए हैं। जल्दी से इस वीडियो क्लिक करें और वॉच करें। मैं आपसे मिलूँ किसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। सब्सक्राइब करना नहीं भूलेगा। अल्लाह हाफिज़।